हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और ईसु देखिए कैसे पूजा पाठ में लगे हुए हैं। और इसको ना बहुत अच्छा लगता है पूजा करते हो और पूजा करते टाइम ये जाग जाए तो ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि तो ये भक्ति भाव में बहुत ज़्यादा रहता है। पूजा पाठ करते हो तो इतनी ज़्यादा, अगर मैं एक दो दिन छूट भी जाए तब भी बोलेगा मम्मा पूजा कर लो, तो इस तरह से बोलता है। और फिर मैं आ गई किचन में और किचन में मैंने दूध गर्म करने रख दिया। उसके बाद मैंने टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च चॉप कर ली है, क्योंकि आज मुझे बनाने हैं उत्पम। और उत्पम ज़्यादातर आप लोग मेरे घर में दे देखते ही होंगे बनते हुए, क्योंकि हम लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है और बहुत ज़्यादा हेल्दी ब्रेकफास्ट हो जाता है और टेस्टी भी लगता है। तो इसकी वजह से मैं ज़्यादा इसे बना ही लेती हूँ और इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं की इसी वजह से, क्योंकि जब मैं बनाती हूँ तो कई बार ये रेसिपी इसकी पड़ी हुई है, तो मैं सोचा कि चलो इस बार मैं नहीं शेयर कर रही हूँ।
तो इसी
तो मेरा यहाँ घोल बन के तैयार हो गया। उसके बाद तवा मैंने रख दिया था और गरम किया तो ये थोड़ी देर गरम हुआ, उसके बाद मैंने डाल दिया। और ये बीच में ना मेरा अभी तवा ख़राब हो गया है तो उसकी पॉलिश खरा छूट गई है, तो इसी वजह से ये चिपक जाता है। तो फिर मैं यहाँ कट करने लगी प्याज और इधर मेरा उत्पम भी बनता जा रहा है, क्योंकि रिशु को भी भेजना है स्कूल। तो रिशु के लंच बॉक्स में मैं रख देती हूँ, तो ये अच्छे से इसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो इसी वजह से मैं बना भी देती हूँ। और तो यहाँ मेरा सिक गया उत्पम और इधर मैंने कट कर लिए प्याज भी, तो मैं सब्जी भी बनने रख देती हूँ। अभी मैं बना रही हूँ परवल, आलू परवल की सब्जी। तो मैंने जीरा डाल दिया। जीरा डालने के बाद लहसुन प्याज कट किया था वो डाल दिया और ये थोड़ा सा ब्राउन होगा। उसके बाद मैं जो बेसिक से मसाले होते हैं वो ऐड कर दूंगी डेली के। तो हल्दी, मिर्च, नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर और यही चीज़ें हो जाती हैं। तो ये मैंने मसाले मिक्स कर दिए और अच्छे से इसको चला देती हूँ। सभी सब्जी पे चढ़ मसाला चढ़ जाए। उसके बाद मैंने पानी डाला और ढक के रख दी सब्जी। उसके बाद मैंने आटा लगा के रख दिया था। तो मैं रोटियां भी सेक लेती हूँ, क्योंकि हस्बैंड जाएंगे ड्यूटी पे, तो ये लगा रहता है कि हाँ लेट ना हो जाए। तो मैं साथ साथ में रोटी भी बनाने लगी। एक गैस पे मैंने सब्जी बन रही है तो दूसरी गैस पे मैंने रोटी सेकने लगी। और आज मेरा काम बहुत जल्दी फ्री हो गया था, क्योंकि मैं सुबह जागती हूँ तो फिर हो ही जाता है मेरा नौ दस बजे तक हो जाता है लास्ट। और हमेशा ही एक सा रूटीन नहीं रहता है, कभी जल्दी हो जाए फ्री, कभी लेट हो जाए, तो इस तरह से होता है। तो अभी मेरी रोटी बन गई, तो मैं सोचा कि इन्हें साथ साथ में घी लगा देती हूँ, क्योंकि साथ में घी लगा दो तो सॉफ्ट भी रहती हैं, नहीं तो फिर थोड़ी देर में लगाओ तो घी भी ना अब ठंडा मौसम होने लगा तो जमने सा लगता है तो इसकी वजह से और फिर ठंडी रोटी में लग भी नहीं पाता है। तो मैंने कि हस्बैंड को खाना दे दिया लगा के और फिर मैं आ गई बालकनी में तो कपड़े रखे हुए थे। तो शाम के कुछ गीले कपड़े रह गए थे तो वो मैं फैलाने लगी और इतने टाइम अभी धूप आ जाएगी और थोड़ी देर में चली भी जाती है। फिर यहाँ सीधा आ गया शाम का टाइम और हम लोग जा रहे हैं मॉल। तो यहाँ रिशु बहुत ज़्यादा कपड़े पहनने में करता है नखरे तो मैं इसे बोल रही कि बेटा चलो बहुत ज़्यादा टाइम भी हो रहा है। तो थोड़े लेट भी हो गए थे क्योंकि हस्बैंड ड्यूटी से थोड़ा लेट आए थे तो हम लोगों ने सोचा कि चलते हैं। ज़्यादा अभी टाइम नहीं हुआ था, थोड़े ही हुए थे लेट तो यहाँ रिशु को कपड़े पहना दिए, मैंने पहन लिए थे, लेकिन ये बच्चे ना नखरे ज़्यादा करते हैं कपड़े वगैरह पहनने में। जो कपड़े पहने होते हैं वही इन लोगों को कंफर्टेबल लगते हैं तो इसकी वजह से ना ये कपड़े बहुत कम पहनते हैं कोई बाहर जाने वाले। तो वो चीज़ें हो जाती हैं बच्चों की, बच्चे ये सोचते हैं जो कपड़े पहने हैं वही पहन के मैं चलूँ। फिर रिशु को कपड़े पहनाने के बाद आ गई मैं सीधा मेकअप करने तो थोड़ा थोड़ा सा करूँगी क्योंकि मुझे ज़्यादा मेकअप अच्छा नहीं लगता है। सामान मैं कितना भी ले आऊँ क्योंकि मेकअप का मैं फुल सामान रखती हूँ, लेकिन मेकअप ज़्यादा करती नहीं हूँ क्योंकि छोटे बच्चों के साथ में इतना ज़्यादा नहीं हो पाता है और फिर या कोई फ़ंक्शन वगैरह हो तो उसमें अच्छे से मेकअप हो जाता है। बाहर जाते हुए मैं ज़्यादा मेकअप नहीं करती हूँ हल्का हल्का सा डेली जैसा ही रहता है मेरा। क्रीम पाउडर, काजल, लिपस्टिक बस इतना ही सा होता है और ज़्यादा कुछ नहीं होता है। और यहाँ रिशु भी खुश हो रहा है। अब जब इसे कपड़े पहना दो उसके बाद ये खुश होता है कि हाँ हम कहीं जा रहे हैं। तो मैं इसे ही बोल रही हूँ। तो ये ना ट्राईपोड इधर उधर कर रहा था तो मैं वो बोल रही थी कि बेटा मत हिलाओ। तो ये वो बच्चों की हो जाते हैं। बच्चे ना अगर मन में ना हो तो बच्चे कहीं कुछ करेंगे, कहीं कुछ करेंगे, थोड़ा शैतानी तो बच्चों को आती ही है। तो यहाँ मेरा मेकअप हो चुका है और बिंदी रह गई तो बिंदी के बिना तो मेकअप अधूरा सा लगता है तो मैंने यहाँ बिंदी भी लगा दी और फिर तो बाल बनाने के बाद मैं आ गई किचन में। तो किचन में मैं कर रही हूँ दूध अभी, क्योंकि रिशु के लिए बॉटल बना दूँ और वो अभी दूध पी लेगा और तो आराम से आने का फिर ज़्यादा टेंशन नहीं रहती है कि कितना टाइम लग जाए बच्चों को चलते टाइम दूध दे दो। और फिर ये है कि अगर भूख भी लगती है तो कोई और भी चीज़ खा लेता है। और पहले तो छोटा था तब बॉटल लेके चलती थी तो वो अब नहीं करना पड़ता है तो पिला दो बस पी के आराम से रह लेता है।
और फिर यहाँ हम लोग चल दिए। तो यहाँ इतना ज़्यादा ऐसे शौक रहता है लिफ्ट में यही दबाएगा कि हमें नीचे जाना है, ऊपर जाना है। तो बच्चों को वो स्विच दबाने में इतना ज़्यादा खुशी मिलती है। उसके बाद हम लोग आ गए नीचे। यहाँ से निकल लिए मॉल के लिए और अभी थोड़ा थोड़ा था उजाला, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, साढ़े छः बजे का टाइम है।
फ्रेंड्स अभी हम लोग चल दिए मॉल और रिशु देखिए कितना खुश हो रहा है। <laughs> मॉल के नाम से रिशु आप बहुत खुश हो जाते हो ना?
हाँ।
हाँ क्यों?
मैं
हाँ?
मैं ना
आपको मॉल में से क्या चाहिए? मॉल से क्या चाहिए? क्या लेके आओगे?
मैं तो
हम्म?
मुझे नहीं बताए।
नहीं पता है?
नहीं।
ऐसे कैसे? आपको नहीं पता है? साढ़े छह बजे का टाइम हो गया। चलो अभी तो टाइम है ना?
तो यहाँ मैं जा रही हूँ और देखिए कैसे ट्रैफ़िक लगा है, क्योंकि अभी ड्यूटी टाइम होता है ना तो बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ निकलती हैं। तो यहाँ ये बीच में टोल भी है तो इसी वजह से और ज़्यादा ट्रैफ़िक लग जाता है, क्योंकि उसी में गाड़ियाँ रुकती रहती हैं। तो यही चीज़ें हो जाती हैं ना कि और सीधा रोड हो तो इतना ज़्यादा ट्रैफ़िक ना हो, टोल की वजह से ट्रैफ़िक लग जाता है। तो यहाँ हम लोग आ गए मार्केट। तो अभी देखिए धीरे ही धीरे कितना टाइम भी हो गया और धीरे धीरे टाइम भी, शाम का टाइम होना तो पता नहीं चलता है कि कब टाइम हो गया तो ये चीज़ें हो जाती हैं और थोड़ा दिन हो और दिन में टाइम पता भी चलता है और अभी थोड़ा थोड़ा ना सर्दी का टाइम आ गया, ठंडा मौसम होने लगा है और थोड़ा टाइम वो दिन भी छोटा होने लगा तो इसी वजह से और यहाँ आ गए हम लोग मॉल।
तो फ्रेंड्स हम लोग मॉल आ गए। तो चलिए चलते हैं अंदर।
मैं मेरे को वन टू आ गया।
हम्म।
तो वन टू आ गया।
ये पूरा खुलेगा इसमें ना छुप जाए। ये पता नहीं रास्ता बंद हो रही है। पार्किंग नहीं मिल पाई पता नहीं किधर रास्ता अभी बंद है पार्किंग। देखिए बीच में गाड़ी खड़ी है। हो जाएगी खड़ी? खड़ी हो जाएगी? लगा लो।
तो अभी पार्किंग मिल नहीं पाई थी क्योंकि पार्किंग वाली रास्ता बंद थी तो अभी हस्बैंड जा रहे हैं गाड़ी खड़ी करने पार्क में, क्योंकि बता रहे थे कि आगे तो खुला है, बस पीछे का रास्ता बंद है।
पार्क गाड़ी करने? गए गाड़ी पार्क करने तब तक हम लोग चल रहे हैं।
तो मैं आ गई हूँ B Vishal mega mart मॉल। जब भी मैं आती हूँ तो इसी में आती हूँ। इसमें क्या है कि कपड़े सही मिल जाते हैं और ज़्यादा कुछ नहीं, औरों में जाओ तो फिर घूमते रहो, कपड़े नहीं मिलते हैं। और यहाँ रिशु कितनी ज़्यादा जल्दी जल्दी भागम भाग लगा है और इसके मैं सूजी देख रही हूँ कि इसके सूज मिल जाएँ तो यही। और फिर आ जाता है ना मन की और भी कलर में देख लो। और
ये ले लो। ये ले लो। तो दोबारा से डाल के इसको दे। डेली यूज़ में सही है ना?
गुड।
वो लूज हो रहा था कुछ। कौन सा है? सही लग रहा है, लेकिन ब्लैक मिल जाए तो अच्छा है। ब्लैक में ब्लैक में देख।
तो रिशु के शूज़ तो मिले नहीं, लेकिन मैं और कलर में, दूसरे कलर में ले आई डेली यूज़ के लिए। और हस्बैंड देख रहे थे लोअर तो लोअर ब्लैक कलर में देख रहे थे, लेकिन मिला नहीं तो हम लोग दूसरे ही कलर में ले आए। तो ये चीज़ें हो जाती हैं जो हम लोग जाते हैं ना सोच के वो चीज़ मिलती नहीं। फिर यहाँ हम लोग आ गए घर तो इतना ज़्यादा सामान ना सोच के जाओ तब भी हो ही जाता है।
फ्रेंड्स, मैं अभी अभी हम लोग घर आ गए हैं मार्केट से और सामान ये और इस थैले में।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का मैं कर रही हूँ यहीं एंड। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना।